सत्संग की क्या आवश्यकता है, इसके बारे में पूज्य swami Ramsukhdas ji कहते हैं, एक सत्संगी भाई ने एक व्यक्ति से सत्संग में चलने को कहा तो वह व्यक्ति बोला, मैं पाप नहीं करता, अतः मुझे सत्संग में जाने की आवश्यकता नहीं है। सत्संग में वे जाते हैं जो पापी होते हैं, वे सत्संग में जाकर अपने पाप दूर करते हैं। जिस प्रकार अस्पताल में रोगी जाते हैं और अपना रोग दूर करते हैं, निरोग व्यक्ति को अस्पताल में जाने की क्या आवश्यकता? जब हम पाप नहीं करते तो हम सत्संग में क्यों जाएं? ऊपर से देखने पर यह बात ठीक भी दिखाई देती है। अब इस बात को ध्यान देकर समझो। श्रीमद् भागवत में एक श्लोक आता है जिसका अर्थ है, जिनकी तृष्णा की प्यास सर्वदा के लिए बुझ चुकी है, वे जीवन मुक्त पुरुष जिसका पूर्ण प्रेम से अतृप्त रहकर गान किया करते हैं, मुमुक्षु जनों के लिए जो भवरोग का रामबाण औषध है, तथा विषयी लोगों के लिए भी उनके कान और मन को परम आह्लाद देने वाला है। भगवान श्री कृष्ण चंद्र के ऐसे सुंदर, सुखद, रसीले गुण अनुवाद से पशुघाती अथवा आत्मघाती मनुष्य के अतिरिक्त ऐसा कौन है जो विमुख हो जाए, उससे प्रीति न करे। ध्यान देना, मनुष्य तीन प्रकार के होते हैं, एक जीवन मुक्त, दूसरे साधक और तीसरे साधारण संसारी विषयी व्यक्ति, जिनके कोई तृष्णा नहीं रही, कामना नहीं रही, जो पूर्ण पुरुष हैं, जो आत्मा राम हैं, जिनके ग्रंथि भेदन हो गया है, जो शास्त्र मर्यादा से ऊपर उठ गए हैं, ऐसे जीवन मुक्त तत्वज्ञ महापुरुष भी भगवान की भक्ति करते हैं, भजन करते हैं और भगवान के गुण सुनते हैं। जो निरंतर भगवान का ध्यान करते हैं, वे भी ध्यान छोड़कर भगवान के चरित्र सुनते हैं। ब्रह्मा जी के चार मानस पुत्र सनकादि हैं। उनकी अवस्था सदा ही पांच वर्ष की रहती है। वे जन्मजात सिद्ध हैं। ऐसे अनादि सिद्ध सनकादिक जिनके दसों दिशाएं ही वस्त्र हैं, उनका एक व्यसन है। वे जहां भी भगवान की कथा हो वहां वे सुनते हैं।
दूसरा कोई कथा करने वाला न हो तो तीन बन जाते हैं, श्रोता और एक बन जाता है वक्ता। इस प्रकार मुक्त पुरुष भी भगवान की कथा सुनते हैं। परमात्म तत्व में निरंतर लीन रहने वाले जीवन मुक्त पुरुष भी सत्संग जहां होता है वहां सुनते हैं। जो संसार से उद्धार चाहते हैं, ऐसे साधक भी सत्संग सुनते हैं ताकि सांसारिक मोह दूर हो जाए, अंतःकरण शुद्ध हो जाए, क्योंकि यह संसार की दवा है। जो साधारण संसारी मनुष्य हैं, साधन भी नहीं करते, उनके भी मन को, कानों को सत्संग की बातें अच्छी लगती हैं। सत्संग से एक प्रकार की शांति मिलती है, स्वाभाविक मिठास आती है। और महान पापी अथवा ज्ञान के दुश्मन, इनके सिवाय हरि कथा से विरक्त कौन होगा? जहां भगवान की कथा होती है वहां भगवान, भगवान के भक्त, संत महात्मा, नारद सनकादि ऋषि मुनि तथा जीवन मुक्त महापुरुष भी खींचे चले आते हैं, क्योंकि यह अत्यंत विलक्षण है। भगवान जी की सवारी है गरुड़। उन गरुड़ जी के बारे में कहा गया है, गरुड़ जी जब उड़ते हैं तो उनके पंखों से सामवेद की ऋचाएं निकलती हैं। ऐसे गरुड़ जी जो सदा ही भगवान के पास रहते हैं, उनको मोह हो गया जब भगवान श्री राम को नागपाश में बंधे देखा। भगवान का यह चरित्र देखा तो उनके मन में संदेह हो गया कि ये काहे के भगवान जिनको मैंने नागपाश से छुड़ाया, मैं नहीं छुड़ाता तो इनकी क्या दशा होती। इसी प्रकार भगवान श्री राम को हा सीते हा सीते ऐसे पुकारते हुए जंगल में भटकते देखकर सती को संदेह हो गया था कि ये कैसे भगवान जो अपनी स्त्री को ढूंढते फिर रहे हैं और उसके वियोग में रो रहे हैं। गरुड़ और सती के उदाहरण इसलिए दिए गए हैं कि इन्हें स्वयं श्री राम के चरित्र देखने से मोह पैदा हो गया और चरित्र श्रवण से मोह दूर हुआ। इससे सिद्ध हुआ कि भगवान के चरित्र देखने से भी भगवान के चरित्र सुनना बढ़िया है। साक्षात दर्शन से भी चरित्र सुनना उत्तम है, क्योंकि दर्शनों से तो मोह पैदा हुआ है और कथा सुनने से दूर हुआ।
भगवान की कथा गरुड़, सती आदि के मोह को दूर करती है। इसका तात्पर्य है कि जिनको मोह हो गया वे भी सत्संग के अधिकारी हैं, तो जिनको मोह नहीं है वे तत्वज्ञ पुरुष भी अधिकारी हैं, तथा घोर संसारी आदमी सुनना चाहें तो वे भी अधिकारी हैं। कोई ज्ञान का दुश्मन ही हो तो उसकी बात अलग है। हरि कथा में रुचि नहीं होती तो भाई अंतःकरण बहुत मैला है, मामूली मैला नहीं है। मामूली मैला होगा तो स्वच्छ हो जाएगा, परंतु ज्यादा मैला होने से सत्संग अच्छा नहीं लग सकता। सत्संगति सब मैलों को दूर करती है, परंतु सत्संग करते रहने से। यदि मनुष्य सत्संगति करे ही नहीं तो मैल दूर कैसे होंगे? पित्त का बुखार होने से मिश्री कड़वी लगती है, कैसे करें? तो कड़वी लगने पर भी खाते रहो। मिश्री में खुद में ताकत है कि वह पित्त को शांत कर देगी और मीठी लगने लग जाएगी। ऐसे ही सत्संग भजन में रुचि न हो तो भी सत्संग भजन करते रहने से ज्यों ज्यों पाप नष्ट होने लगेंगे, त्यों त्यों सत्संग में मिठास आने लगेगा। जिस मिठाई को हम चखे ही नहीं, उसका स्वाद हम कैसे जान सकते हैं? ऐसे ही जिन्होंने सत्संग किया ही नहीं, वे इसकी विशेषता नहीं जानते, फिर भी कह देते हैं कि हमने बहुत सत्संग सुना है, तो समझ लेना चाहिए कि उन्होंने विशेष सत्संग किया ही नहीं, अन्यथा सत्संग में रुचि अवश्य बढ़ती। जो मनुष्य भगवान के चरित्र सुनते हैं और तृप्त हो जाते हैं, उन्हें राम कथा का विशेष रस जान नहीं पड़ता। हे प्रभु, आपकी कथाएं नदियों के समान और उन सत्संग प्रेमियों के कान ऐसे समुद्र के समान हैं जो निरंतर कथा रूपी नदियों के गिरने पर भी कभी पूरे नहीं होते। उनके तो कथा सुनने की तृष्णा अधिक अधिक बढ़ती जाती है। राजा पृथु ने भगवान की कथा सुनने के लिए दस हजार कान मांगे। पागल व्यक्ति जैसे संभाल कर नहीं बोल सकता, ऐसे ही संसारी पुरुष सत्संग में उल्टी सीधी बातें कहते रहते हैं। ऐसे लोगों के पैरों में पड़ जाओ, उनसे कहो आप पवित्र हो, बड़ी अच्छी बात है, आप सत्संग में पधारो तो सही, अन्य सत्संग में आने वाले लोगों को भी पवित्र करो। ऐसे कहकर उन्हें सत्संग में बुलाओ तो सही, नहीं आए तो उनकी मर्जी, गाली दे तो सह लो।
जो गाली सुनाता है वह तो हमारे पापों को ही दूर करता है। सत्संग की महिमा कहां तक कही जाए। स्वयं भगवान शंकर श्री राम जी से सत्संग मांगते हैं। भगवान शंकर को कौन सा पाप दूर करना था, कौन सी साधना सीखनी थी जो वे सदा सत्संग ही चाहते हैं। भगवान शंकर को कोई राम कथा सुनाने वाले मिलते हैं तो वे सुनते हैं, और पार्वती जी जैसे सुनने वाले मिलते हैं तो वे सुना देते हैं। एक भक्त हुए हैं जयदेव कवि। गीत गोविंद उनका बनाया हुआ बड़ा सुंदर संस्कृत ग्रंथ है। भगवान जगन्नाथ स्वयं उनके गीत गोविंद को सुनते थे। भक्तों की बात भगवान ध्यान देकर सुनते हैं। एक मालिन थी, उसको गीत गोविंद का एक ही पद याद हो गया। वह बैंगन तोड़ती जाती और पद गाती जाती थी, तो ठाकुर जी उसके पीछे पीछे चलते और पद सुनने लगते। पुजारी जी मंदिर में देखते हैं कि ठाकुर जी का वस्त्र फटा हुआ है। उन्होंने पूछा, प्रभो, आपके यहां मंदिर में रहते हुए यह वस्त्र कैसे फट गया? ठाकुर जी बोले, भाई, बैंगन के कांटों में उलझकर फट गया। पुजारी जी ने पूछा कि बैंगन के खेत में आप क्यों गए थे? ठाकुर जी ने बता दिया, मालिन गीत गोविंद का धर गा रही थी, अतः सुनने चला गया था। वह चलती तो मैं भी उसके पीछे पीछे डोलता था, जिससे कपड़ा फट गया। ऐसे स्वयं भगवान भी सुनते हैं। क्या भगवान को कोई रोग है, व्याधि है, पाप है, जिसे दूर करने के लिए वे सत्संग सुनते हैं? फिर भी सुनते हैं ना। भगवान की कथा सुनने के अधिकारी भक्त हैं। ऐसे ही भक्त की कथा सुनने के अधिकारी भगवान हैं। जहां भक्तों की चर्चा होती है वहां भगवान स्वयं पधारते हैं। नाभाजी महाराज ने भक्तमाल की रचना की, उसके ऊपर प्रियदास जी महाराज ने कविता में टीका की। ये स्वयं ठाकुर जी का सिंहासन लगाकर उन्हें कथा सुनाते थे। उनकी कथा में अनेक धनिक लोग भी आते थे। धनिकों के आने से खतरा होता है। कुछ चोरों ने देखा कि यहां इतने धनी आदमी आते हैं, हम भी चल लें, और कुछ नहीं मिला तो चोरों ने ठाकुर जी की प्रतिमा चोरी कर ली। प्रियादास जी महाराज ने कहा, हमारे मुख्य श्रोता चले गए, अब कथा किसे सुनाएं? कथा बंद। ठाकुर जी चले गए, अब भोग किसको लगाएं? भोजन बनाना बंद, भूखे रहे, कथा भी बंद रही। उधर चोरों के बड़ी खलबली मच गई। वे वापस लाकर ठाकुर जी को दे देते हैं। जब ठाकुर जी आ गए तो स्नान किया, ठाकुर जी को स्नान और श्रृंगार करवाया, रसोई बनाई, भोग लगाया।
उसके बाद कथा चली। जब कथा चली तो प्रसंग कहाँ तक चला ऐसा किसी को याद नहीं रहा। तब ठाकुर जी स्वयं बोल पड़े कि अमुक प्रसंग तक कथा हुई थी। इस प्रकार स्वयं श्री भगवान भक्तों की कथा ध्यानपूर्वक सुनते हैं। सूर्योदय होता है तो अंधकार दूर हो जाता है, किंतु वह बाहरी अंधकार होता है। किंतु जब सत्संग रूपी सूर्य उदय होता है तो उससे अंतःकरण में रहने वाला अंधेरा दूर हो जाता है, पाप दूर हो जाते हैं, शंकाएं दूर हो जाती हैं, अंतःकरण में रहने वाली तरह तरह की उलझनें सुलझ जाती हैं। राम मया सतगुरु दया साधु संग जब होए, तब प्राणी जाने कछु रहियो विषय रस भोए। भगवान और भक्तों की जब पूर्ण कृपा होती है तब सत्संगति मिलती है। विभीषण ने हनुमान जी से कहा, हे हनुमान जी, अब मुझे पक्का भरोसा हो गया कि भगवान जरूर मिलेंगे। आप मिल गए हो। इससे मालूम होता है कि श्री भगवान ने मुझ पर विशेष कृपा की है। भगवान विशेष कृपा करते हैं तभी अपने प्यारे भक्तों का संग देते हैं। सत्संग से बहुत शांति मिलती है। मुझे कई भाई बहन मिले हैं, उनका बहुत समाधान हुआ है, शांति मिली है। सत्संग में सबके लिए उपयोगी बातें मिलती हैं। तत्वज्ञ, जीवन मुक्त, साधक, संसारी, विषयी, समस्त आदमी इसके सुनने के पात्र हैं। जब भी सत्संग सुनने को मिल जाए तो समझना चाहिए कि भगवान ने विशेष कृपा की है। भगवान ने मनुष्य शरीर दिया, यह कृपा की। उसके बाद सत्संग दिया, यह विशेष कृपा की। ऐसी कृपा का लाभ हमें लेना ही चाहिए। दूसरों को भी जो लेना चाहें तो सत्संग देना चाहिए। भरा सत्संग का दरिया, नहा लो जिसका जी चाहे, हजारों रत्न बेकीमत भरे, आला से आला है। लगाकर ज्ञान का गोता, निकालो जिसका जी चाहे। सत्संग रूपी दरिया, इसमें बहुत बढ़िया बढ़िया रत्न है। इसमें ज्ञान की डुबकी जितनी लगाएंगे उतनी ही विलक्षण बातें मिलेंगी। सुनने से तो मिलती ही हैं, सुनाने से भी मिलती हैं। सुनाने में भी ऐसी ऐसी विलक्षण बातें पैदा होती हैं कि बड़ा भारी लाभ होता है। ऐसी कई बातें हमें सुनने वालों की कृपा से मिलती हैं। संत समागम हरि कथा तुलसी दुर्लभ दोए, सुत दारा अरु लक्ष्मी पापी के भी होए। भगवान की कथा और सत्संग ये दो दुर्लभ वस्तुएं हैं।
पुत्र, स्त्री और धन तो पापी मनुष्य के भी प्रारब्ध अनुसार होते ही हैं। रावण का भी बड़ा राज्य था, यह कोई बड़ी बात नहीं है। बड़ी बात तो यही है कि भगवान का चिंतन हो, स्मरण हो, चर्चा हो तथा भगवान की तरफ लग जाएं। संतों ने भी तो मांगा है, राम जी साधु संगत मोहि दीजिए, वारी संगत दो राम जी पल भर भूल न होए। महाराज सत्संगति दीजिए जिससे आपको क्षण भर भी भूलूं नहीं। सज्जनों, सत्संग से जो लाभ होता है वह किसी साधन से नहीं होता। साधन करके जो परमात्म तत्व को प्राप्त करना है वह कमाकर धनी होने के समान है, किंतु सत्संग सुनना तो गोद में जाना है। गोद चले जाने से कमाया हुआ धन स्वतः मिल जाता है। संतों ने कितने वर्ष लगाए होंगे, कितना साधन किया होगा, कितनों का संग किया होगा, उन सब का सार आपको एक घंटे में मिल जाता है। गोद जाने में क्या जोर आवे साहब, आज कंगला और कल लखपति, वह तो कमाए हुए धन का मालिक बन जाता है। सत्संग के द्वारा ऐसी ऐसी चीजें मिलती हैं जो बरसों तक साधन करने से भी नहीं मिलती। इसलिए भाई सत्संग मिल जावे तो जरूर करना चाहिए। इससे मुफ्त में कल्याण होता है, मुफ्त में। इसलिए सत्संग का मन ना भी करे तो भी बैठो। बैठने से, सुनने से धीरे धीरे पापों का नाश होगा। चित्त जितना मैला है वो शुद्ध होगा और धीरे धीरे भगवान के सत्संग में, भगवान के नाम जप में रस आने लगेगा। भगवान में भक्ति और प्रीति बढ़ जाएगी। नारायण नारायण नारायण।